नमस्कार मित्रों, Shree Swaminarayan Gurukul Chital ई क्लास में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम कक्षा 10 विषय हिंदी पद्य 5 मीरा के पद काव्य का अभ्यास करेंगे। कवित्री का नाम है मीराबाई। तो इस तस्वीर में हम कवित्री मीराबाई को देख सकते हैं, साथ में भगवान कृष्ण भी है। मीराबाई कृष्ण के अनन्य भक्त है। तो पहले हम मीराबाई के बारे में अभ्यास करेंगे, यानी मीराबाई के बारे में हम परिचय देंगे। तो मीराबाई का भगवान कृष्ण के प्रति बचपन से ही लगाव रहा है। वे श्री कृष्ण के एक निष्ठ भक्त थी। श्री कृष्ण प्रेम की अनन्य गायिका मीरा जन्म मेड़ता जिला जोधपुर के निकट कुड़की नामक गांव में राव रतन सिंह राठौड़ के यहाँ हुआ था। दो वर्ष की उम्र में उनके दादा दुदाराव उन्हें मेड़ता ले गए, क्योंकि मीरा की मां का देहावसान हो गया था। दुदाराव स्वयं वैष्णव भक्त थे। उस परिवेश के प्रभाव स्वरूप मीरा बचपन से ही कृष्ण भक्ति की ओर उन्मुख हो गई। इनका ब्याह राणा सांगा के ज्येष्ठ पुत्र कुंवर भोज राजा के साथ हुआ था। विवाह के सात वर्ष बाद भोज राजा का स्वर्गास स्वर्गवास हो गया। अब वे अपना अधिकांश समय सत्संग एवं पूजा पाठ में बिताने लगी। पारिवारिक यातनाओं से व्यथित होकर विरक्त हुई मीरा तथा पहले वृंदावन और बाद में द्वारिका चली गई, जहां जीवन के अंतिम समय तक रही। मीरा रचित पद मीरा पदावली के नाम से प्रकाशित रूप में प्राप्त है। अपने आराध्य गिरिधर गोपाल की विलक्षण रूपछटा के प्रति उनकी अनन्य आसक्ति अनेक भावधाराओं में बह चली है। यहाँ उनके तीन पद दिए गए हैं, जिनमें गिरधर गोपाल के प्रति उनकी अनन्य भक्ति के दर्शन होते हैं। पहले पद में श्री कृष्ण के पति प्रति मीरा की समर्पित भक्ति भावना परिलक्षित हुई है।
मीराबाई ने गिरधर गोपाल को ही अपने जीवन का आधार बना लिया है। वे अपने भाई बंधु सगे संबंधियों को त्याग कर ईश्वर की शरण में आ गई है। उन्हें साधु संतों की संगति में बैठने में कोई लाज शर्म नहीं है। उन्हें ईश्वर के लगन लग गई है। वे कहती है कि अब जो होना हो वह हो। दूसरा पद है, उसमें मीराबाई के लिए ईश्वर के भक्ति किसी अमूल्य रत्न की भांति है। इस रत्न को पाकर वे अत्यंत प्रसन्न है। वे ईश्वर की भक्ति को जन्म जन्मांतर की ऐसी पूंजी मानती है जो निरंतर अधिक से अधिक बढ़ती ही जाती है। सदगुरु की कृपा से वे भवसागर पार कर आई है और ईश्वर का गुणगान करते नहीं थकती। तीसरा पद है, उसमें मीराबाई बताते हैं कि भगवान कृष्ण के प्रेम में वो दीवानी हो गई है। वे अपना सब कुछ त्याग कर ईश्वर की भक्ति में लीन हो गई है। उन्होंने अपने आप को ईश्वर को समर्पित कर दिया है और वे उनकी दासी बन गई है। तो अब इन तीनों पदों के बारे में हम जानकारी प्राप्त करते हैं। तो पहला पद है, तो देखिए, मेरे तो गिरधर गोपाल दूसरा न कोई, दूसरा न कोई साधो सकल लोक जोई, भाई छोड़िया बंधु छोड़िया छोड़िया सगा सोई, साधु संग बैठी बैठी लोक लाज खोई, भगत देख राजी हुई जगत देख रोई, असुवन जल सिंच सिंच प्रेम बेली बोई, दधी मथी धृत काढ़ी लियो डार दई छोई, राणा विष को प्यालो भेज्यो पिय मगन होई, अब तो बात फैल गई जाने सब कोई, मीरा राम लगन लागी होनी होई सो होई। इस पद में मीराबाई कहती है कि जिसने गिरी यानी पर्वत को उठा लिया था वही श्री कृष्ण मेरे जीवन के एकमात्र आधार है। हे महानुभावों, मैंने सारा संसार छान मारा, श्री कृष्ण के अतिरिक्त मेरा कोई दूसरा नहीं है।
वे कहती है कि भगवान श्री कृष्ण के लिए मैंने अपने भाई, बंधु तथा सभी सगे रिश्तेदारों को छोड़ दिया है और साधु संतों के पास बैठ बैठ कर लोकलाज खो दी है। सांसारिक व्यक्तियों को देखकर मुझे रोना आता है और भगवान के भक्तों को देखकर मुझे आनंद होता है। गिरधर गोपाल के विरह में निरंतर बहते हुए आंसुओं के जल से मैंने इस प्रेम रूपी लता को रोपा है और सींचा है। वे कहती है कि जैसे दही को मथकर घी निकाल लेने के बाद मथानी को एक और रख दिया जाता है, वैसे ही मैंने इस भवसागर का मंथन कर श्री कृष्ण के प्रेम रूपी सारा तत्व को एकत्र कर लिया है और सांसारिक को किनारे रख दिया है। मीराबाई कहती है कि राणा ने जहर का प्याला भेजा था, पर उसे मैंने खुशी खुशी पी लिया। वे कहती है कि अब तो श्री कृष्ण से उनके प्रेम की बात चारों ओर फैल चुकी है और इस बात की सबको जानकारी हो गई है। मीराबाई कहती है कि अब तो भगवान से उनकी लगन लग गई है, जो होना होगा वही होगा। दूसरा पद है, अब दूसरे पद के बारे में मैं आपको बताता हूँ, तो आप सुनिए। पायो जी मैंने राम रतन धन पायो, पायो जी मैंने राम रतन धन पायो, वस्तु अनमोलक दी मेरे सतगुरु कर कृपा अपनायो। जन्म जन्म की पूंजी पाई, जग में सबे खोबायो। खर्चे नहीं कोई चोर न लेबे, दिन दिन बढ़त सवायो। सत की नाव खे वटिया सतगुरु भवसागर तरी आयो। मीरा के प्रभु गिरधर नागर, हरखी हरखी जस गायो। तो इस पद में मीराबाई कहती है कि मैंने ईश्वर रूपी रत्न प्राप्त कर लिया है। मेरे सदगुरु ने मुझ पर कृपा करके यह अनमोल रत्न मुझे दिया है। मैंने यह अनमोल रत्न अपना लिया है। मैंने इस संसार में अपनी लाज त्याग दी है और अब जन्म जन्मांतर की यह पूंजी पा ली है। यह ऐसी पूंजी है जो न तो खर्च होती है और न कोई चोर इसे चुरा सकता है। इतना ही नहीं।
इस, इसमें रोज सवाई वृद्धि होती रहती है। मीराबाई कहती है कि सच्चाई की इस नाव पर सवार होकर मैंने अपने सदगुरु रूपी खेवनाहर के साथ संसार रूपी सागर पार कर लिया है। मीरा खुश होकर अपने भगवान कृष्ण का गुणगान करती है। मीरा का आराध्य देव भगवान श्री कृष्ण है, तो ये हम जानते हैं। तो अब तीसरा पद है, तो तीसरे पद में मीराबाई ने क्या कहा है तो आप सुनिए। पग घुंघरू बांध मीरा नाची रे, पग घुंघरू बांध मीरा नाची रे, लोक कहे मीरा भई बावरी, सास कहे कुल नासी रे, जहर का प्याला राणा जी ने भेजा, पीवत मीरा हंसी रे, मैं तो अपने नारायण की हो गई आप ही दासी रे, मीरा के प्रभु गिरधर नागर बेग मिलो अविनाशी रे। तो तीसरे पद में मीराबाई कहती है भगवान कृष्ण के प्रेम में वो दीवानी हो गई है, वे अपना सब कुछ भूल गई है, वे अपने पैरों में घुंघरू बांधकर भगवत भक्ति में लीन होकर नाच रही है। लोग मीराबाई का यह रूप देखकर कहते हैं कि वह पागल हो गई है। मीराबाई की सास कहती है कि वह उनके कुल का अस्तित्व समाप्त करने वाली कुल नाशिनी है। यह सब देखकर राणा ने मीराबाई को मारने के लिए जहर से भरा हुआ प्याला उनको भेजा, पर मीराबाई निश्चिंत होकर वह जहर भी हंसते हंसते पी गई। मीराबाई कहती है कि उन्होंने अपने आप को भगवान श्री कृष्ण को समर्पित कर दिया है और वे उनके दासी बन गए हैं। मीराबाई कहती है कि गिरधरी भगवान कृष्ण आप हजर अमर है, हे प्रभु आप मुझे शीघ्र दर्शन कीजिए। तो इस तरह मीराबाई ने इस काव्य में तीन पद लिखे हैं। तो इसी तरह हमने इन तीन पदों का अभ्यास किया। अस्तु।